Hello friends, good morning. आज हम लेके आए हैं एक PGBP का टॉपिक जिसमें सेक्शन 28 हमें बताता है। सेक्शन 28 बोलता है चार्जिंग सेक्शन। इसमें कौन कौन से ऐसे मतलब इनकम आती है जो टैक्सेबल होता है PGBP के हेड में। तो जैसे हो गया profit gain under any business and profession. तो अगर कोई प्रॉफिट और गेन आता है बिजनेस प्रोफेशन के अंदर में तो वो टैक्सेबल होगा PGBP में। या फिर इम्पोर्टमेंट इंटाइटलमेंट लाइसेंस को अगर हम सेल कर रहे हैं तो वो भी हमारा PGBP में आएगा। ऐसे सारे इनकम ड्यूटी ड्रॉबैक एटसेट्रा जो आते हैं वो PGBP में टैक्सेबल होते हैं। सेक्शन 28 हमें सेक्शन 28 बताता है कि मतलब क्या क्या कौन कौन से ऐसे आइटम हैं जो PGBP के अंडर टैक्सेबल होंगे। सेक्शन 29 बोलता है आ, कि क्या क्या का मतलब how to compute PGBP, PGBP की इनकम को कैसे कंप्यूट करते हैं, तो इसको हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में देखेंगे PGBP के इनकम को कैसे कंप्यूट करते हैं। आगे section 30 rent rate and taxes repair insurance of building, इसमें ये बताता है कि कौन कौन से रेंट क्या टैक्सेबल होगा PGBP में अंदर, या फिर रेट रेट कैसे होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट, फिर टैक्सेस कौन कौन से टैक्स इसमें कंप्यूट होंगे, रिपेयर अगर बिल्डिंग करते हैं उसका इंश्योरेंस है बिल्डिंग का तो उसको कैसे कंप्यूट करेंगे। तो आ, ये हम देखते हैं सेक्शन 30। सेक्शन 30 यहाँ दे रखा है, अगर insurance rent rate taxes insurance repair है, रेवेन्यू और कैपिटल रेवेन्यू है, अगर पेड बाय ऑनर होता है तो अलाउ होगा, और टेनेंट है तो कौन सा अलाउ होगा या डिसअलाउ होगा। तो देखते हैं, रेंट है और अगर ऑनर पे कर रहा है, रेंट को अगर ऑनर पे कर रहा है तो ये टैक्सेबल, ये not allowed है अंडर PGBP। अगर टेनेंट पे कर रहा है तो अलाउ होगा। अगर रेट और रेट एंड टैक्सेस है पेड बाय ऑनर तो allow, tenant paid by tenant है अगर पे कर रहा है रेट एंड टैक्सेस तो भी अलाउ होगा, इंश्योरेंस भी अलाउ होगा अगर ऑनर पे कर रहा है या टेनेंट पे कर रहा है, दोनों के केस में अलाउ है। रेवेन्यू रिपेयर, रेवेन्यू रिपेयर अगर पेमेंट का बाय पेड बाय ऑनर है या टेनेंट है तो दोनों के लिए अलाउ हो जाएगा। If capital repair है, कैपिटल रिपेयर हुआ है तो चाहे ऑनर पे करे चाहे टेनेंट पे करे, दोनों डिसअलाउ हो जाएंगे, मतलब not allow होगा, इसको सीधे ऐड कर देंगे कॉस्ट ऑफ एसेट में, ठीक है। अब आता है सेक्शन 31। सेक्शन 31 क्या बताता है, insurance and repair of plant and machinery and furniture. ये हमें सेक्शन 30 बताया था बिल्डिंग के लिए इंश्योरेंस और रिपेयर का, यहाँ हमें बता रहा है insurance and repair of plant and machinery and furniture के लिए, ठीक है। अगर ऐसे कोई भी expenses paid by owner insurance या फिर रिपेयर या रिपेयर ऑफ प्लांट और मशीनरी, मशीनरी के लिए इंश्योरेंस किया है, मशीनरी का रिपेयर करा रहे हैं या फर्नीचर का रिपेयर करा रहे हैं, और अगर पेड बाय ऑनर हुआ रेंट तो नॉट अलाउ है, इंश्योरेंस हुआ तो अलाउ हो जाएगा, और रेवेन्यू का रेवेन्यू रिपेयर अलाउ है, कैपिटल रिपेयर दोनों के लिए डिसअलाउ हो जाएगा और कॉस्ट ऑफ एसेट में ऐड कर दिया जाएगा। अगर पेड बाई टेनेंट है, टेनेंट पे करता है तो ये अलाउ होगा एज पर सेक्शन 37, थर्टी सेक्शन, सेक्शन 37 के अनुसार ये अलाउ हो जाएगा। और उसके बाद अगर इंश्योरेंस पेड बाय टेनेंट है तो ये अलाउ है, अलाउ है रेवेन्यू रिपेयर नॉट अलाउ हो जाएगा कैपिटल रिपेयर, और ये सीधे कॉस्ट ऑफ एसेट में जोड़ दिया जाएगा। अब ये क्या बोलता है, नोट है, expenses A, expenses under section 30 and 31 allowed only if asset used for business and profession. Expenses जो 30 और 31 में हैं इसमें और इसमें जो एक्सपेंसेस आए हैं तभी अलाउ होगा। एसेट यूज फॉर बिजनेस और प्रोफेशन, बिजनेस और प्रोफेशन के लिए यूज होनी चाहिए एसेट। और बी में बोल रहा है capital repair by tenant is treated as the deemed building and depreciation is allowed to the tenant. मतलब इसे अगर कैपिटल रिपेयर टेनेंट के द्वारा किया जा रहा है डीम्ड बिल्डिंग, तो इसे डीम्ड बिल्डिंग के मान लिया जाएगा, मतलब कि जैसे बिल्डिंग उसे बिल्डिंग मान लिया जाएगा और डिप्रिसिएशन अलाउ हो जाएगा, टेनेंट को डिप्रिसिएशन अलाउ हो जाएगा। और अधिक वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.